नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि akostol tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, akostol tablet को कैसे लेना चाहिए और akostol tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि akostol tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एकोस्टोल एक ब्रांड नेम है। akostol tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एकोटियामाइड 100 एमजी होता है। akostol tablet का उपयोग बदहजमी होने पर और पाचन तंत्र कमजोर होने पर किया जाता है। जिन व्यक्तियों को खाना खाने के बाद पेट में भारीपन, पेट में गैस बनना, पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में बेचैनी और थोड़ा सा भोजन करने के बाद ही पेट भरा भरा हुआ महसूस होता है, ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर akostol tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। akostol tablet इन सभी लक्षणों से राहत दिलाती है और बदहजमी की समस्या को दूर करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में akostol tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में akostol tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, दस्त होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और त्वचा पर रैशेस होना आदि साइड इफेक्ट्स akostol tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि akostol tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। akostol tablet को खाना खाने से पहले लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर एकोस्टोल 100 एमजी टैबलेट को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं। akostol tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको akostol tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि akostol tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। बेहतर परिणाम पाने के लिए आपको akostol tablet के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और कच्चे फलों व सब्जियों का सेवन ज्यादा करना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि akostol tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को akostol tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को akostol tablet को नहीं लेना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका akostol tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।